चैनल सक्वापूम वा दिल्ली सर्नसमाः समाज की और से आप सभी प्रकृति प्रेमियों को जोहार। आज दिनांक 29 अक्तूबर 2023 को दिल्ली सर्नसमाः समाज द्वारा पंकराज बाबा कार्ति कुराव जी की 99 जियनती बड़ी धूम धाम से मनाई गई। कार्ति कुराव जी का जन 29 अक्तूबर 1924 में जिला गुमला के एक साधारण से गाउं लिट्टा टोली परखंड क्रोंदा में हुआ था। उनके पिता का नाम जोरा उराव वा माता का नाम बिरसी उराव था। अपनी प्रारंबिक सिच्छा गुमला से प्राप्त करने के बाद उन्होंने बिहार कॉलेज ओफ इंजिनिरिंग से इंजिनिरिंग की डिगरी हासिल की। उसके बाद एडवांस स्टडी के लिए उराव साब इंगलेंड गए और वहां लगातर नौ साल तक पढ़ाई करके विभिन डिगरीया हासिल की। इंगलेंड के हैंकले निउकलियर पावर प्लांट का स्ट्रक्चर तयार करने में भी उन्होंने एहम भूमी का निभाई। इंगलेंड में एक आदीवासी इंजिनियर की परतिबात देखकर ततकालिन परधानमंत्री नहरू जी बहुत परभावित हुए और उन्होंने कार्थिक उराव जी को भारत के नव निर्मान में अपना योगदान देने के लिए प्रोथसाहित वा आमंत्रित किया। 1961 में कुराव साब भारत वापस लोटे और HEC में डिप्टी चीफ इंजिनियर के पद पर कारे करते हुए उन्होंने HEC को एक विश्व इस्तरिय कारखना बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। उस समय आदिवासियों की दैनिय सामाजिक वा आर्थिक इस्तिती देखकर उन्होंने समाज सेवा का मन बनाया और राजनीती में परवेश किया। और संसद में आदिवासियों की आवाज बन कर तीन बार लोहर दगा से संसद वा कैबिनेट मिनिस्टर बने। कार्तिक उराउंची ने कहा था कि आदिवासि के जीवन के अस्तित्व का आधार ही उसकी जमीन है। अगर जमीन है तो आदिवासि है अन्यता नहीं। उन्होंने यह भी कहा था कि अगर आदिवासी को जीवित रखना है तो उसकी संस्कृति, सभ्यता, प्रम्प्रा एवं आदिधर्म को जीवित रखना होगा। आदिवासीयों में सिच्छा के परती जागरुपता सांस्कृतिक उत्थान वा सामाजिक नयाय के लिए उन्होंने अथक पर्यास किये। 1968 में जब विनोबा भावे जी ने देश व्यापी भूदान आंदूलन चलाया तो सरकारों ने आदिवासीयों की जमीने औने पोने दानमों पर कबजाना सुरू कर दिया। जिसका उराव साव ने पुरजोर विरोध किया और ततकालिन परधानमंत्री स्रीमती इंद्रा गांदी जी से अपील की की आदिवासीयों को भूमी हीन होने से बचाया जाए। उनका ये संगहर्स काम्याब रहा जिसके तहट सरकार को भूमी वापसी अधिनियम बनाना पड़ा। इस अधिनियम के लागू होने के पस्चा थी आदिवासीयों को उनकी जमीने वापस मिली। उसी दोरान उनके अथक पर्यासों से आदिवासीयों के विकास वा कल्याण के लिए सरकार ने ट्राइबल सब प्लान बनाया जिसके तहट सरकार ने आदिवासीयों के कल्याण वा विकास के लिए विभिन योजनाय बनाई। सिक्षा और सरकारी तौक्रियों में अनुसूचित जन जातियों के आरक्षण के लिए भी उन्होंने पुर्जोर वकालत की जिसका परिणाम आज हम सब के सामने हैं। डौक्तर कार्तिक उराओं ने आदिवासी समाज में पढ़ा वैवस्था को पुना जीवित किया ताकि छोटा नाकपूर के आदिवासी अपने विवाद सुएम सुलझा सकें। उन्हें बाबा पंकराज, आदिवासीयों का मसीहा वा छोटा नाकपूर का काला हीरा जैसे कई उपनामों से नवाजा जाता है। प्रार्थना प्रवचन वा भजन प्रस्तुत किया गया। अग्वाद सुलझा सकें। बिनी नाल दीकाद देड लूगताश्न दीकाद बिनी नाल दीकाद बिनी नाल दीकाद आड़ लोग लगत्मी गेम आल खदरी कुंदरतार की पोशा पर दालगदे है अरा आसिस दुआ चिया लगदे है अरा आसिस दुआ चिया लगदे है दया ना धर्मेश इमन सोगे सारा अध्यप्ठ श्री अनिल कुमार भगजी ने कार करम की सुरुवात की 99 साल मतलब जनम दिन को याद आई हमें यह भी आज याद आई और हम इकट्टे हुए यह बहुत भी बड़ी बात है और आज से कार्थिक बाबा की सव्वी मतलब सतावदी वर्ष सुरू हो रहा है और यह कार्षकरम जगह जगह पर दिल्ली में हर छेतर में उत्तर दक्षिन पूरब पच्छिम हर जोन में महिने में एक बार प्रयास करेंगे कि प्रास्थना सभा हो और उनकों याद के जाए सालों और लास्ट जब 29 अक्टूबर 24 में इसकी भाब ये तरीके से जो हम कर्मा सरूर नाते हैं उस तरह से बड़ा एक प्रोग्राम करेंगे कार्या कारणी के सदस से स्री राम कि सोर क्रिगटा जी ने बाबा सहाब के बारे में अपने विचार रखे सरनास्थल में आज हम इकत्रित होकर इस हमारे जैनती को हम पड़े हैं आनंदर उससाफ के साथ हम मनाने जा रहे हैं यह हमारे लिए एक सुब अवसर के तोर पर आया है कि हम पूरे दिल्ली वासी आज हम इकत्रित हैं इस अवसर को हम साथ-साथ मनाने के लिए और कर्ती कु हमारे सोसाइटी के तती जो उनका योगदान है, उनको हम जानने का, समझने का और उनके जो पत्थ उनों ने दिखाया है, उनको अनुसरण करके हमारे जीवन को और बहतर बनाने का। संस्था के सलाकारों में से एक स्री राम कुमार भगत जी ने अखिल भारतिय आदिवासी विकास परिशत के संबन्द में डॉक्टर कार्थिक उराओं जी की सोच को अपने सब्दों में व्यक्त किया। कि उराओं समाज आदिवासी समाज ट्राइवल पर्टिकुलर ली पुरे अवल इंडिया के ट्राइवल के लिए कैसे एक योजना बनाए जाए इसमें इनका बहुत बड़ा योगदान रहा। 1968 में इसी योजना के तहट उन्होंने अखिल भारती विकास परीशत का स्थापना किया। इसका मूल उद्दे से ये था कि हम आदिवास्कियों को ज्यादा से ज्यादा लोगों को नोकरी पेसा में कैसे लाएं। और इनको सांस्त्रितिक जो धरोहर है इसको कैसे बचा के रखें। लेकिन इसमें मुझे बाद में थोड़ा सा इसका अध्यान करने से पता चलता है कि हमने जितने भी लोग इसको फोलो करते गए आदिवासी विकास परीशत को तो उनमें ये धार्ना रही कि ये कोई कुई कल्चरल प्रोग्राम को आगे पढ़ाने के लिए बनाया गया है और हम अपने कल्चरल उसको तिखाते रहें उसकर असे हम कुछरे और जो इसमें रोजगार की जो इसे बहुत पड़ी जो उपस्तित सभी सदस्यों ने पंगराज बाबा की तस्वीर पर उस्प अर्पित कर के उनकी विचारधारा वा सपनों के प्रती अपनी सर्धांजली भेंट की अंत में उपस्तित सभी सदस्यों को परसाद वा भोजन वित्रित किया गया कारे करम की कुछ जलकियां आपके लिए प्रस्तुत है कुलानाज करिक सन केश खाए बाबा कुलानाज करिक सन के सर्धारों करिक सबद्सुत है कं गद्र स्वीर पर उस्प अ रंपनाज करिक सन केर शिए भाबा होले के टान right थे बाबा आंविके सन राए般 अधर्य बाबा ख़के सन रांद brewing थे प्र दंद्र initiatives आई मामा एकस, आई मामा एकस क क क क क क क क साति है है जो कि बणक सक चाम। जिन्दा आए चेलाब बाबानुले खाला जिन्दा आए चेलाब बाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबा अजो नीनी म्जाटायो, नीनी म्जवायो, नीनी म्जाटायो, वस्तो भी जैं, रेच्य सक्षी कोशक pag Gabe कौनका मेरे जाएं? के जेदर भी जैं, आलवेच्य सक्षी किज Серг ag showing कोहा प्रका ही माला ही बार, ват कोहा, कोहा प्रका ही माला ही जारो चोडो करन को दार के भारक में चोडो करन को दार के लास तो जाए जो जाए बना दो उनायो दीना की पास चोडो करन की पास चोडो करन की पास